वेल्कम स्ट्रेंड्स सो हमारा चैप्टर है सेल बायोलोजी और बायो टेक्नलोजी उसका आज हम पार्ट सेवन देखेंगे जो की लास्ट पार्ट है हमारे चैप्टर का सो स्टार्ट करते हैं स्ट्रेंड्स शो स्टेंड्स पिछले वीडियो में हमने कुछ रेवुलुशन के बारे में पड़ा था ग्रीन रेवलुशन वाइट रेवुलुशन और ब्लू रेवुलुशन देखा था कि किस तरह से कुछ नए नए डेवलोपमेंटल स्टेजेश आये थे हमारे एगरिकल्चर फिल्ड मे इंडियन अगरिकल्चर फील्ड में देखा था कि ग्रीन रेवलुशन से क्या गवा था वाइट रेवलुशन से कैसे प्रूटीन्स की नीड पूरी हुई थी और ब्लू रेवलुशन से हम लोग क्या कर रहे थे एकविटिक एनिमल्स को पाल रहे थे हैं उसके बाद हमने देखा था कि हमने फर्टिलाइजर्स का कैसा यूज किया है हमने देखा था कि दो टाइप्स के फर्टिलाइजर्स होते हैं और एक केमिकल फर्टिलाइजर्स होता है स्ट्वेंट्स सो हमने समझा था पिछले वीडि insekticide क्या होता है insekticide so देखते है so यहाँ पर यूरिया है वो क्या है fertilizersった और यहाँ पर cho d u t powders लिखा है boobs following insecticides एक type so insecticides word का मतलब पहले समझना है क्या होता है insecticide insect मतलब insect killing chemical क्याester insect killing chemicals कह बोलते है insecticides बोलते हैं जो भी disease वगेरा होते हैं जो भी plant के disease वगेरा है वो तो plant की natural immunity समाल लेती है पर जो बाहर से plant को हांग कर रहे हैं जैसे कि insects हो गए इसले जो insecticides का use है वो क्या है control में नहीं आ रहा है क्या हो रराःष्टविंट्स? insecticide का use है वो control में नहीं क्यों नहीं use रराःष्टविंट्स हो क्यूकि immunity थो plants की अंदर से वो disease से बचा रही है पर जो insect है वो plant को बाहर से हांग करते हैं क्या करते हैं? plants को बाहर से हांग करते हैं farmers क्या करते हैं insecticides का use करते हैं जिसके वज़े से insecticides का use इतना हो गए है कि वो control में नहीं है irrespective of natural friends of farmers like frogs and insectivorous birds pesticides are used on large scale for increase in yield so strengths जैसे कि farmers के natural friend होगे जैसे कि frogs, frogs क्या करते हैं insects को खाते insectivorous birds insectivorous birds क्या करते ہیں insects को करते इनके जगह पर pesticides का use क्या हो गया ज्यादा हो गया surrounds पहले कैसे होता थो पहले जब insecticide pesticides नहीं हुआ करते थे जो frog होते थे insectivorous birds होते थे farmers उस पर इटipेंट होते पर अब क्या कर रहे है ooh pesticides और insecticides को ज्यादा यूस करने किसले increase करने के लिए एल्ड को increase करने के लिए पर जो pesticides और insecticides क्या होते हो वो poisonous रहते हैं harmful रहते हैं instruments तो यहाँ पे लिखा है pesticides are in fact a type of poison this poison enters the food web through water and food and its bio magnification occurs तो जो pesticides और insecticides वो क्या है instruments वो poison एक टाइप के जहर हैं और यह जहर क्या करते हैं यह food और पानी के दोंशाद है हमारे body में accumulate होने लगते हैं क्या करते हैं accumulate होने लगते हैं एक farm है Strength वहाँ पे आपने insecticides और pesticides को डाल दिया आप वो insecticides और pesticides क्या होंगे plants लेंगे और वो plants क्या होगा he plants हम खाएँगे और हम खाएंगे तो क्या होगा वो जो chemical है वो जो poison है स्टेばिक्सिटषीपajde है insecticide है क्या होगा स्टेंट्स हमारे body में थोड़े थोड़े amount में क्या होगा हो accumulate होने लगा जिसे हम क्या बोलते है bio magnification क्या बोलते है बायो magnification जो भी chemical है जो भी poisonous chemical है जब accumulate होने लगता है किसी भी organisms के body में तो उसे हम क्या बोलते हैं bio magnification बोलते हैं क्या बोलते हैं bio magnification बोलेंगे तो ये कैसे होता है ये water और food में मिल क्या आता है जैसे कि हमने pesticide और insecticide टाल दिया तो ground water में भी ये जो pesticide और insecticide है वहाँ पे जाएगा अगर हम उस water को लेते हैं तो हमारे body में वो poison क्या होगा दीरे दीरे वो chemical क्या होगा स्ट्रेंट्स दीरे दीरे accumulate होने लगए जिसे हम बोलते हैं bio magnification various pesticide like DDT DDT मतलब होता dichlorodiphenyl trichloroethane तो DDT मतलब क्या होता स्ट्रेंट्स dichlorodiphenyl trichloroethane यह पहले बहुत ज्यादा यूस होता था पर अब भी इससे शायद ban कर दिया गया है DDT है जो उसे ban कर दिया गया है DDT जो powder है उसे ban कर दिया है क्योंकि यह बहुत ही harmful pesticide है dichlorodiphenyl trichloroethane malathion chloropyrus phase etc तो यह क्या है यह कुछ pesticides और insecticides जो यूज होते हैं फार्म्स में farming में तो जो भी यह सब थे वो क्या हुए बहुत ज्यादा dangerous proof हुए है बहुत ज्यादा dangerous proof हुए है तो जो insecticides है उसे हमें नहीं यूज करना चाहिए strengths क्या करना चाहिए उसे नहीं यूज करना चाहिए सो अब हम देखते है organic farming अब जो insecticides इस पर आपको note लिखने आ सकता है right short note organic farming पर भी आपको short note लिखने आ सकते हैं strengths 3 से 2 marks, 2 से 3 marks के लिए आपको short notes लिखने को आ सकते हैं आगे देखते हैं organic farming क्या होता है strengths nowadays organic farming and organic products have become buzzword सो जो organic farming है क्या asteroid structures जो organic farming है अभी के time में वो बहुती चर्चे में हैं क्या है बहुती जाजसर चर्चे में बसWord लिखाया न है persistence ँसका मतलब है बहुती चर्ची मतलब बहुती चर्चे में यह सब हो रहा है organic farming की बाते हो रहे हे organic products की बाते हो रही है श्टर्स organic products are being available and demand for them is ever increasing तो जो organic products है वो अभी क्या होने लगे available होने लगे और इनका demand भी क्या होते जा रहा है बढ़ते ही जा रहा है वो organic products क्या होते है और गनिक products वो होते है जो हम organic farming करके जो products हमें मिलता है उसे हम क्या बोलते है और्गनिक प्रोडक्ट्स बोलते हैं अब मैं आपको पहले पता देता हूं और्गनिक फार्मिंग होता क्या है स्ट्रेंट्स सो और्गनिक फार्मिंग मतलब होता है without any use of chemical fertilizer, insecticide, pesticides इनका कोई use नहीं करना है स्ट्रेंट्स ना कि कोई genetically modified crops का भी हमें use नहीं करना है स्ट्रेंट्स सो उसे हम क्या बोलते है और्गनिक फार्मिंग बोलते हैं जो भी होगा naturally होगा स्ट्रेंट्स हम natural methods को use करेंगे हम beehives को लगाएंगे अपने farms के बाजू में ताकि pollination हो ना हम किसी modified चीजों का नहीं इस्तमाल करेंगे ना हम के इस chemical fertilizer का इस्तमाल करेंगे हम जो खाद रहेगा वो manure इस्तमाल करेंगा organic manures का उधर पर इस्तमाल करेंगे fertilizer के लिए यहां पर हमारा कोई भी chemical fertilizer नहीं यूज होगा कोई भी genetic modified plant नहीं यूज होने वाला है यहां पर जो भी होगा सब naturally होने वाला है हम beehives को लगा सकते हैं अपने farms के बाजू में ताकि हमारा pollination का process अच्छा हो ताकि हमारी productivity बढ़ सके यह सब हम कर सकते हैं इस्तमाल करेंगे और हम manures का इस्तमाल करेंगे cow dung का इस्तमाल करेंगे fertilizer scale chemical fertilizers and pesticides have been used on large scale this poisonous chemical reached the human body through food and water and their adverse harmful effect on human and environment become apparent so जो normal farming था स्ट्वेंट्स उसमें क्या होता था स्ट्वेंट्स चैमिकल fertilizer, chemical pesticide, insecticide बहुत ही जाधा यूज होने लगा था और इन सब poisonous chemicals का हमारे body पे असर दिख रहा था यह poison और दीरे दीरे हमारे body में accumulate होने लगते थे स्ट्वेंट्स क्या होने लगते थे दीरे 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 हमारे body में accumulate होने लगते थे और यह humans पे भी effect डालते थे as well as environment पे भी यह effect डालते थे तो यहाँ पे उसका effect हमें clearly दिख रहा है apparent मतलब होता है students clearly क्या होता है clearly various problems like soil fertility and pest infestation have become serious so इससे क्या होता था students इससे बहुत सारे problems arise जैसे कि soil fertility की problem arise soil fertility की problem क्या होती है students मतलब जब हम chemical fertilizer का use करते थे तो क्या होता था students soil کی fertility DP a DA कं Rs एक्या होता है students bytechnic और परे यह पेक और प्रापल्बिम दे है pest infestation क्यासतों पेस्ट infestation आपको अच्छे देस समझा है अब ऑब, यह इतना है जो मेरा फान है students इतना क्या है इतना मेरा फारम है इतना मेरा खेत है students और यह सब आजू बाजू का area है अब मैं अपने farm में क्या करूंगा अपने farm में insecticide और pesticides का use करूंगा तो जितने भी insect और pesticides होंगे यह मेरे farm को छोड़के दूसरे जगा जाएंगे क्या करेंगे तो अब क्या हो रहा अब यह जो फैले हुओ insecticides इंसेक्ट्स थे और पेस्ट्स थे वो क्या हो रहें यहां पर आ गए अब यह क्या हो रहें यहां पर एक ही जगह पर जमा हो जा रहें क्या कर रहे हैं स्ट्रेंट्स एक ही जगह पे जमा हो जा रहे हैं अब ये इंसेक्ट्स क्या हो रहे हैं एक ही जगह पे जमा हो जा रहे हैं आपको सबको पता ही अगर इंसेक्ट्स है तो diseases भी रहेंगे स्ट्रेंट्स यहाँ पे pest infestation एक बड़ा problem हो गया था स्ट्रेंट्स क्योंकि जब हम अपने खेतों में pesticides का इस्तमाल कर दे थे तो जो भी insects और pest थे वो क्या हो जा रहे थे स्ट्रेंट्स वो उन खेतों से बाहर चले जाके एक ही जगह पे जमा होने लग रहे थे वो अपना एक group बना ले लग रहे थे समझो यहाँ पे भी किसी का खेते उसने भी pest डाल दी यहाँ पे भी किसी का खेते उसने भी pest डाल दी तो कहां जाएंगे सब इंसेक्ट्स और pesticides तो यह सब कहां आएंगे यहीं पे जमा होंगे न स्ट्रेंट सब मिल जाएंगे यहीं पे जमा होंगे तो इसे ही हम क्या बोलते हैं insect infestation मतलब insects का जमा होना, insects का accumulate होना एक जगापर और जहां पे insects होंगे वहां पे बिमारी आ होंगे इससे क्या हो रहा था स्टेंट्स डिजीस बढ़ रहे हैं थे डिजीस बढ़ने के chances हो रहे हैं स्टेंट्स ये भी एक बड़ा problem हमें दिख रहा था serious problem हमें दिख रहा था so as to overcome these problems farmers are opting for organic farming इस problem को solve करने के लिए क्या किया है स्टेंट्स organic farming को adapt किया गया है farmers क्या कर रहे है organic farming start कर रहे हैं स्टेंट्स it includes complete ban on chemical fertilizers and pesticides and use of local study variety and thereby maintaining natural balance अब क्या हो रहा स्टेंट्स मैंने आपको पहले ही बोलाई कि organic farming में क्या होता है complete ban होगा chemical fertilizer पे, pesticides पे इंसेक्टिसाइड्स पे, local, study, local और study जो भी variety है crops के उन्हें भी हम नहीं use करेंगे स्टेंट्स इससे क्या होगा स्टेंट्स उससे होगा natural balance हमारा बना रहेगा और इस decision को सभी लोग ने क्या किया है welcome किया है, सभी लोग ने इसे माना है स्टेंट्स आप यहाँ पे आपको एक फोटो दिया है oil cakes और वर्मी कल्चर तो oil cake क्या होता है आपने सरसो देखा हुआ राई जिसे हम बोलते हैं राई सरसो तो जब हम सरसो का सरसो में से oil निकाल लेते हैं तो जो बचता है स्टेंट्स उसे हम बोलते है oil cakes क्या बोलते है oil cakes बोलते है UPBR में curry बोला जाता है क्या बोला जाता है curry बोला जाता है उसे oil cakes जो होता है वो क्या होता है वो use होता है हमारे cattle के लिए use होता है cattle को as a feed करने के लिए use होता है और हमारे खेतों में भी हम इसे use कर सकते है हम यहाँ पे natural fertilizer बनाएंगे वर्मी कल्चर में क्या होता है तो जो अर्थवाँ होगे अर्थवाँ को हम क्या करेंगे और उसमें अर्थवाँ के साथ हम क्या खरेंगी अर्थवाँ के साथ हम थोड़ा सा soil mix करेंगे थोड़ा सा हमारा cow dung mix करेंगे और उसे एक से देड़ अपते के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद हमें जो मिलेगा वो क्या होगा वो fertilizers होगा वो हम क्या करेंगे अपने farms में यूज़ करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे एक से देड़ अपते उसे रखेंगे उसके बाद जो एक से देड़ अपते बाद का product होगा उसे हम क्या करेंगे as a fertilizer use करेंगे अब देखते हैं apiculture क्या होता है apiculture मतलब आपको समझ जाना है beekeeping beekeeping मतलब madhu makhyon का पालन madhu makhyon का पालन you must have seen bee hives worst method of harvesting collecting the honey from these hives is driving away the bees by smoking the hive with burning torch and then cutting the hives into pieces so आपने madhu makhyon का छत्ता देखा ही होगा पर सबसे जो worst तरीका है बी जो honey है उसे collect करने का सबसे worst तरीका यह है कि students हम क्या करते है हम honey bees को smoke करते है मतलब हम उन्हें smoking देते है हम उन्हें धुमा दिखाते या तो उन्हें टॉर्च जलाते है या तो उन्हें जलाया जाता है धुमा दिखाया जाता है जिनके वज़े से क्या होता है honey bees भाग जाते है कुछ हनी बीज मर जाती ही और फिर हम क्या करते थे उस हनी को निकाल जो कि बहुत ज्यादा वर्स्ट मेथड है अगर हम हनी बी को मार रहे हैं मतलब हमारे इन्वायर्मेंट पे भी बहुत बड़ा असर हो रहा है क्योंकि हनी बी सबसे बड़ा एक ऐसा इंसेक्ट है जो पॉलीनेशन करता है क्या करता है पॉलीनेशन का प्रोसेस करता है प्लांट में जिसके वज़े से हमारे क्या होता है productivity बढ़ता है plants में पर हम क्या करते हैं हम honey के लिए उन्हें क्या करते हैं भगा देते हैं या उन्हें मार देते हैं this method causes the destruction of hive and large scale of honeybee death तो क्या हो रहा strengths इसके वज़े से क्या होता है एक तो उनका छत्ता भी बरबाद हो जाता है strengths और बहुत सारी honeybees क्या होती है मर जाती है however it is easy to collect the honey without destroying the hive and bees if artificial bee boxes are used so ये सब easily collect किया जा सकता है honey को बिना मदुमक्यों के मारे तो कैसे होगा strengths जब हम artificial bee box का use करेंगे strengths क्या करेंगे जब हम artificial bee box का use करेंगे artificial bee boxes भी आते हैं strengths उसमें क्या होता है strengths उसमें हम honeybees को पालते है strengths और वो honeybees क्या करती है आजू बाजू के flower से juices लेती है और उसमें honey बनाती रहती है और हमें महिने एक एक महिने में एदेड़ देड़ महिने में क्या होता है strengths honey bee मिलते रहेगा वो भी large amount में honey मिलेगा वो भी हम किसी भी एक भी मदुमक्यों को हम हाम नहीं करेंगे honey लेने के लिए हमें दोनों फायदे होंगे हमें farming में भी help करेंगे जो bees रहेंगे अगर हमने अपना जो artificial bee box से वो हमारे farms के बाजू में लगाया strengths और हमें honey भी मिलने माला strengths और एक cultivation of medicinal plants so crops के साथ साथ medicinal plants का भी importance क्या होगा strengths बढ़ गया है medicinal plants का भी importance क्या होगा बढ़ गया ayurvedic plants का भी importance बढ़ चुका strengths ज़रूरी नहीं है कि हम खाने के लिए plants को grow करें हमें medicines भी चाहिए strengths क्योंकि हमें diseases भी होते हैं तो medicine भी हमें कहां से मिलेंगे हमें plant से ही medicines मिलने वाले हैं strengths India has been gifted with a great biodiversity so India में बहुती ज्यादा biodiversity variety variety of plants मिलते variety variety of herbs मिलेंगे variety variety of medicinal plants crops मिलने वाले हमें तो बहुती ज्यादा biodiversity है India में Indian citizens have established a humble and strong relation with the nature और Indians के इंडियन जो है इंडिया के जो लोग है उन्होंने भी एक अच्छा relation बनाया है strengths environment से और nature से एक अच्छा strong relation बनाया हुआ है और अब भी जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे agriculture का भी importance बढ़ते चारा है strengths cultivation का भी importance बढ़ते जा रहा है तो वैसे वैसे लोग भी क्या करने इस्टेंट्स nature का ध्यान रखना स्टार्ट कर दी है nature को समझना स्टार्ट कर दी है nature के साथ कैसे रहना वो भी सीख जा रहे हैं लोग तो बहुत ही अच्छा रिलेशन नेचर के साथ बना के रखा है जो Indian citizen system we have a great tradition of Ayurveda that cures the disease with the help of natural resources आप सबको मालूम है कि जो Ayurveda है Ayurveda है वो इंडिया इंडिया origin है मतलब Ayurveda का इस्तमाल कहां से start हुआ था strengths India से start हुआ था strengths हमारे great tradition हमारे पहले से ही हमारे tradition एक follow होते जा रहा है कि Ayurveda में सब का इलाज हो सकता है natural source का इस्तमाल करके strength हम पहले से ही medicinal plants को use करते हारे हमारे diseases को ठीक करने के लिए हम natural resources काई हमारे diseases को ठीक करने के लिए यहाँ पर कुछ example दिया है जैसे कि बहुत ही ज्यादा उसफूल अधिकते हैं। बहुत ही ज्यादा य्यूसफूल प्लांट्स होते हैं मेडिसेंस की टम। कि विद्यों सेन्व üçट फेली सेच्टर फाइसरें, मैंडिसेनल प्लांट्स wasphen clinical. cultivated so students पहले क्या होता था पहले बहुत सारे forest हुआ करते थे तो उस forest में हम क्या करते थे medicinal plants को हम collect करते थे और medicines बनाते थे इस वर अभी क्या हो रहा रहा इस अभी क्या हो रहा forest area का depletion स्टार्ट होगा forest area कम होते जा रहा इस तो medicinal plants भी अब कुछ rare हो चुके है ऐसे बहुत सारे plants से जो खतम हो चुके हैं क्या है ऐसे बहुत सारे plants से जो खतम हो चुके हैं जो की बहुती बहुती यूज आते थे हमें बिमारीयों को ठीक करने में so इसलिए जरूरी हो गया है कि हम medicinal plants को क्या करें cultivate करना start करते हैं अब देखते हैं fruit processing जो की last topic है हमारे chapter का we are daily using various products prepared from fruits all are consuming the products like chocolate juices jams and jellies so हम fruits से बने हुए बहुत सारी चीज़े अपने life में daily use करते हैं जैसे कि हो गया chocolates juice jams jelly यह सब क्या होता है यह सब fruits के product है fruits को बनाके यह सब fruits को process करके हम यह सब बनाते हैं all these products can be product by processing on fruit तो जितने भी products है हम fruits का यूज करके उन्हें बनाते हैं fruits are perishable agro product produced so fruits क्या strengths perishable है perishable मतलब सडने वाले हैं fruits कैसे होते हैं strengths एक हपते साथ से जाथ है एक हपते चलेंगे strengths उसके बाद है कि उन्हें हम ऐसा process करें कि वह एक से देड़ साल क्या हो जाए चल जाए strengths food processing includes various methods ranging from storage in cold storage to drying salting airtight packing preparing morabba evaporating एक सेक्टर तो हमें fruits को बचाने के लिए fruits को सडने से रोकने के लिए हमें कौन-कौन से methods use कर सकते हैं हम उन्हें cold में store करके रख दें या तो हम उन्हें dry करके रख दें अब cold में भी हम उन्हें store करके रख दें फ्रिज में अगर हम store करके रखते हैं fruit को तो बहुत दिन तक चल सकते हैं fruit अगर हम उन्हें dry कर देते हैं जैसे कि हमारा काजू हो गया बादाम हो गया इस अब क्या इतना dry fruits है ना हम ड्राइ करके उन्हें रख खा जाता है strands हम उन्हें dry करके रख रहे हैं और उनका use भी कर रहे है salting हो गया आप pickles वगेरा बनाते हैं so वो एक type का salting ही हो गया airtight packing strands अब हम fruits को क्या कर देंगे airtight pack कर देंगे ताकि fruit क्या होगा खराब ना होगा क्यूँ नहीं खराब हो नहीं और bacteria नहीं जाएंगे तो fruits क्या होंगे fruits वैसे कि वैसे ही रहेंगे preparing मुरब्बा अब आपने सुना यह होगा कि मुरब्बा बनाये जाते हैं apple के मुरब्बा, limbu के मुरब्बा आमला के मुरब्बा यह सब बनाये जाते हैं वह सब खराब ना हो मुरब्बा भी हम बना सकते हैं evaporating अब हम क्या करेंगे यह भी एक टाइप का drying process ही है evaporate method का इस्तमाल करके हम क्या करेंगे fruit को dry कर देंगे उसमें से जितना भी पानी होगा उसे हम क्या करेंगे evaporation process से निकाल देंगे तो इस तरह से हम क्या करेंगे fruits को बचा सकते हैं साल देड़ साल तक हम उन्हें बचा सकते हैं और हमारे products बनाने में हम use कर सकते हैं so I hope आपको समझा होगा और जो हमारा chapter है cell biology और biotechnology यहाँ पर end होता है so I hope आपको सबी चीजें समझी होगी so हमने इसमें cell biology बढ़ा था stem cells देखा था biotechnology और उसके application देखे important stages in development of agriculture हमने देखा so I hope आपको यह chapter समझा होगा so बहुती informative chapter था यह वाला और बहुती हमें बहुत ज़्यादा information हमें मिला है इस chapter से so I hope आपको यह chapter समझा होगा so next video में एक नए chapter के साथ हम मिलेंगे नए chapter स्टार्ट करेंगे अपना so thank you strands मिलते हैं अगले वीडियो में खवाद़ yeah इ início एक मिलते हैं फटिग भी नहीं उनहीं जन democr why